लेकिन प्रदीप यहाँ पर एक्विटी और टाइम फ इन्वेस्टम इन्वेश इन सब चीजों का दाउं पेश अगर मैं समझना चाहूं तो वो कैसे मैं अपने मुनाफिक के लिए इस्तिमाल कर सकती हूं तो शॉर्टम के लिए आप इन्वेस्टम करते हैं इसका मतलब यह है कि आप कुछ महीने या कुछ कोर्टर का अंदाजा लगा कर भी निवेश करते हैं तो एक साल के लिए टैक्सेशन के लिहाद से लॉंग टर्म कैपिटल गेंस होता है एक साल के आगे लेकिन जब आप इन् लेंगे जब उपर जाएगा तो आप बेचेंगे यह एक शॉर्टम इंवेस्टम की स्ट्राइजी हो सकती है अब आप हर कौर्टर में यह ट्रेड कर लेना चाहते हैं यह आप साल में एक बार अच्छे बड़े स्विंग को के वल ट्रेड करने की कोशिश करते हैं यह आपक अगले 20-25 साल तक भी तेजी का ही रहने वाला है तो हम आपको सला देती हैं कि आप 20 साल तक लगातार पैसे लगाईए और निकालने की मत सोचिए लेकिन जब आप एक्विटी इंवेस्मेंट करने जाते हैं अलग-अलग शेरों में सेक्टर में तो उनके साइकल अलग-अल नहीं दिया, crude oil में भी ऐसे साइकल है, metal में, steel में, aluminium में ऐसे ही साइकल चलते हैं, interest rate का भी एक साइकल होता है, तो आप इन साइकल को प्ले करने की कोशिश करते हैं, ऐसे मामलों में, तो जब आपको ये लगता है कि metal में या commodities में तेजी होने वाली है, तो आप commodity stocks में निवे साइकल को प्ले करने की कोशिश करता है, इनके हिसाब से benefit लेने की कोशिश करता है, और इस trend का benefit ले करके वो profit book करते हैं, और फिर नहीं कोई जगे ढूनते हैं, निवेश करने के नए विकल्ब, दूसरे विकल्ब ढूनते हैं, अगर आप इसको बहुती short term के तौर पे ले, जिसको हम trader कहते हैं, तो वो trader फिर intraday का trader भी हो सकता है, वो एक positional trader भी हो सकता है, positional trader अमूमन एक जो पूरी series होती है, वायदा कारोबार की, उसको ध्यान में रखकर trade करते हैं, तो जो खरीमन एक महीने के बराबर होती है, और हर महीने के आखरी guru war को उसकी expiry होती है, settlement होता हैं, तो फिर आपकी strategy अलग होती है, उस लिहाद से आपको अपने entry और exit के point ढूणने होते हैं, जैसे कि हम लगातार हमेशा ये बात करते हैं, कि long term investment सबसे अच्छी चीज़ है, सबसे सही सटीक तरीका है, लेकिन ये बात भी समझने वाली है, कि अगर आप सीख सके, समझ सक और कर सके, तो short term investment से या trading से भी आप अच्छा मुनाफ़ा कमा सकते हैं, लेकिन ये सीखने वाली बात है, जो सबसे बड़ा फर्क होता है, short term के investment में और long term के investment में, वो ये होता है, कि long term में company की लगातार तरक्य हो रही है, company का का कारोबार लगातार बढ़ रहा है, हर साल वो कमपनी की तरक्य हो रही है, लेकिन जो short term investor है, जो trader है, जो कुछ हफते, कुछ महीने, कुछ दिन के साब से चलता है, वो दरसल बाजार में दूसरे traders के सामने खड़ा है, और आप किसी और की गलती का फायदा उठा रहे हो, तो ये हम कहते है zero sum game, यानि end of the day, short term के निवेशक होने की जरूरत है, अगर उतना knowledge आपको है, वो skills हैं, तभी आपके पैसे बनेंगा।